आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखो क्वेश्चन में कहा गया in the given questions two quantities are given, one as quantity first and another as quantity second. You have to determine relationship between two quantities and choose the appropriate option. तो देखो हमें दो इक्वेशन गिवन है, x square divide by five plus x plus four by five is equal to zero और second equation three y square plus four y plus one is equal to zero. और quantity first में हमें एक्स की वैल्यू पूछी गई और क्वांटिटी सेकंड में वाई की वैल्यू पूछी गई है। अगर हम बात करें एक्स की वैल्यू की तो हमें देखो x square upon five plus x plus four by five is equal to zero given है। तो देखो हम डिनोमिनेटर से फाइव को रिमूव कर देते हैं, कैसे करेंगे, अगर हम मल्टीप्लाई बाय फाइव कर दे दोनों साइड तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो जब हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ तो एक्स स्क्वायर आ जाएगा, या फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो five x plus four is equal to five into zero करेंगे तो हमारे पास जीरो ही रहेगा। अब देखो हम इसे सोल्व कर सकते हैं, हम कह सकते हैं कि x square plus five x के ऐसे फैक्टर कर लेंगे कि फोर इंटू वन हो जिनका प्रोडक्ट, तो फाइव एक्स के फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, four x plus x, four x plus x होंगे। देखो तो फोर और एक एक्स ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा, फाइव एक्स आ जाएगा, और फोर इंटू वन करेंगे तो हमें फोर मिलेगा, plus four is equal to zero. अब देखो अगर हम एक्स कॉमन ले ले तो एक्स प्लस फोर आ गया, प्लस वन कॉमन ले तो x plus four is equal to zero. अब हम एक्स प्लस फोर को कॉमन ले लेते हैं तो हमारे पास बचेगा x plus one is equal to zero. तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि x plus four is equal to zero होगा या तो, या तो या फिर x plus one is equal to zero होगा। तो यहाँ से x की वैल्यू माइनस फोर आ जाएगी और यहाँ से x की वैल्यू हमारे पास माइनस वन आ जाएगी। सेम ऐसे y की वैल्यूज भी फाइंड आउट कर लेते हैं। y के लिए हमें जो इक्वेशन गिवन है उसकी बात करें, three y square plus four y plus one is equal to zero given है। तो देखो three y square plus four y plus one is equal to zero है। तो हम कह सकते हैं कि three y square plus four y कैसे फैक्टर करेंगे जिनका प्रोडक्ट थ्री इंटू वन थ्री हो, तो हमारे पास factors three y plus y आ जाएंगे plus one is equal to zero. अगर हम थ्री वाई को कॉमन ले लें तो वाई प्लस वन बचेगा, प्लस वन को कॉमन लेंगे तो वाई प्लस वन बचेगा इज इक्वल टू जीरो। तो हम कह सकते हैं कि वाई प्लस वन को दोबारा से कॉमन ले लेते हैं, प्लस वाई प्लस वन को जब हम कॉमन लेंगे तो हमारे पास थ्री वाई प्लस वन बचेगा, three y plus one is equal to zero. तो या तो हमारे पास y plus one is equal to zero होगा, यहाँ से y plus one is equal to zero, या फिर हमारे पास three y plus one is equal to zero होगा। तो हम कह सकते हैं कि y की वैल्यू जो पॉसिबल है, y या तो माइनस वन होगा यहाँ से, या फिर यहाँ से y की वैल्यू हमारे पास कितनी आएगी, माइनस का वन बाई थ्री आएगा, जो कि कितना होता है जीरो माइनस का जीरो पॉइंट थ्री थ्री।
अब देखो कंपैरिजन कर लेते हैं एक्स और वाई के बीच में। अगर हम बात करें एक्स की वैल्यू हम माइनस फोर लें और वाई की वैल्यू देखो वन लें, तो हम कह सकते हैं कि x is less than y होगा, क्योंकि नेगेटिव के केस में जो नंबर बड़ा होता है दिखने में वो एक्चुअल में छोटा होता है। तो माइनस वन से बड़ा हमें माइनस फोर, वैसे तो फोर बड़ा है लेकिन ये नेगेटिव की वजह से छोटा होगा। सेकंड केस की बात करें एक्स की वैल्यू माइनस फोर और वाई की वैल्यू माइनस का जीरो पॉइंट थ्री थ्री, तो यहाँ पर भी ये, ये नंबर जो है इससे बड़ा होगा, तो हम कह सकते हैं कि x is less than y है यहाँ पर भी। थर्ड केस की बात करें एक्स की वैल्यू माइनस वन लेंगे, वाई की वैल्यू माइनस वन लेंगे, तो हाँ यहाँ से आ गया एक्स इज इक्वल टू हमारे पास वाई। नेक्स्ट केस की बात करें तो या तो देखो एक्स, अब देखो एक्स की वैल्यू हमारे पास माइनस वन होगी और वाई की वैल्यू माइनस का वन बाई थ्री थ्री। अब minus one is less than zero, minus का जीरो पॉइंट थ्री थ्री, तो यहाँ से भी x is less than one, x is less than y आ गया। तो हम कह सकते हैं या तो एक्स लेस देन वाई होगा या फिर इक्वल टू वाई होगा। और एक्स की वैल्यू हमें क्वेश्चन क्वांटिटी फर्स्ट में पूछी गई और वाई की वैल्यू सेकंड में पूछी गई है, तो यहाँ पर quantity first is less than या फिर इक्वल टू सेकंड होगा। अब देखो quantity first is less than equal to second हमें फोर्थ ऑप्शन में कहा गया है, so option four will be correct answer to this question. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।